फिल्म इंडस्ट्री में किसी की डेटिंग की खबरे तो किसी के अलगाव की खबरे आए दिन आना अब आम बात हो गई है। उनके फैंस को निराश कर रही है। दरसल कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इनके बीच तलाग तक की नौबत आ गई है। बता दे कि पिछले दिनों मुंबई में बिजनस टाइकून मुकेश अमबानी ने नीता मुकेश अमबानी कुल्चरल सेंटर की ओपनिंग सेर्मनी रखी दी। जिसमें देश भी देश से कई सितारे पहुचे इस मौके पर विश्व सुंदरी अश्वरय रॉय बच्चन भी अपनी बेटी या राध्या बच्चन के साथ पहुची। इविंट के दोनों दिन अश्वरय रॉय के साथ अभी शेक बच्चन के शामिल नहीं होने पर लोगों ने क्यास लगाने शुरू कर दिये कि कपल के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा और कई मौकों पर अभी शेक बच्चन को भी अकेले ही देखा गया था जिसकी वज़े से ये तक कहा जाने लगा कि जल्द ही दोनों तलाक लेने वाले हैं हाला कि सच्चा ही क्या है ये तो अभी शेक और एश्वरया ही जानते हैं वेल दोस्तों आपकर क्या कहना है इस खबर पर आप हमें अपनी राय कमिंट बॉक्स में कमिंट करके जरूर बताए और झाली